Daily, weekly और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है कन्या यानी कि VIRGO के जून 2022 के मंथली राशिफल के बारे में। यह राशिफल आप लग्न से देखेंगे तो बेटर रहेगा, लग्न नहीं पता तो आप अपनी राशि से भी देख सकते हैं। ये आप बेटर डिसाइड कर सकते हैं कि आपको लग्न से ज़्यादा सूट करता है या राशि से, उसके हिसाब से आप इस राशिफल को देख सकते हैं। आपके जीवन के जितने भी प्रमुख एस्पेक्ट्स होते हैं, general predictions, career, business, love life, married life, सेहत और स्टूडेंट्स, इन सबको इस राशिफल में समन्वित किया जाता है। और राशिफल के अंत में एक उपाय भी बताया जाता है जिससे इस महीने की यानी कि जून 2022 की सकारात्मकता बढ़ जाए। तो शुरुआत करते हैं जून 2022 के मासिक राशिफल का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। कन्या यानी कि VIRGO के लिए ये जो आने वाला महीना है ये काफ़ी अच्छा ही दिख रहा है। बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको प्राप्त हो सकते हैं क्योंकि यदि हम लग्न को देखेंगे तो वहाँ पे बृहस्पति की दृष्टि रहेगी और बृहस्पति अपनी राशि में होंगे, पंच महापुरुष योग बना के रहेंगे, तो आपके लिए ओवरऑल तो ये महीना अच्छा रहेगा। और बृहस्पति काफ़ी लंबे समय तक यहाँ पे रहने वाले हैं तो ये रिज़ल्ट आपको अच्छे मिलेंगे ही। उसके साथ ही लग्न के स्वामी यानी कि बुध, वो भाग्य स्थान में रहेंगे ऑलमोस्ट पूरे महीने, वक्री रहेंगे महीने के शुरुआत में, लेकिन वक्री से मार्गी हो जाएंगे, तो ये भी अच्छा है। जो प्रयत्न कर रहे थे आप, जो एफर्ट्स लगा रहे थे अपनी लाइफ में जहाँ पर भाग्य का साथ नहीं मिल रहा था, वो इस महीने के शुरुआत से ही आपको उन सब कार्यों में आपको भाग्य का साथ मिलना शुरू हो जाएगा। ये आपके लिए बहुत ही एक अच्छी चीज़ है। सूर्य देवता रहेंगे आपके लग्न के स्वामी के साथ पंद्रह तारीख तक, और क्योंकि सूर्य देवता बारहवें घर के स्वामी हैं तो ये हो सकता है कि थोड़े खर्चे आपके बढ़े, लेकिन यदि बाहर से संबंधित आपका कुछ काम है, यदि देश से बाहर जाना चाहते हैं, तो इन सब कार्यों के लिए जो पूरा महीना है ये बहुत अच्छा रहेगा। बृहस्पति आपके लिए चौथे घर के भी स्वामी हैं, तो ये महीना प्रॉपर्टी आदि खरीदने के लिए भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है। कुछ विशेष योगों की बात कर लेते हैं जो आपके लिए इस महीने बन रहे हैं। जैसा मैंने कहा, बृहस्पति हंस महापुरुष योग बना रहे हैं तो वो अच्छा रहेगा आपके लिए। इसके साथ ही बृहस्पति क्योंकि एक और केंद्र के स्वामी हैं तो वो भी एक राजयोग है, क्योंकि केंद्र के स्वामी होकर केंद्र में ही बैठ रहे हैं, तो ये भी एक बहुत अच्छी परिस्थिति है आपके लिए। आपके लग्न के स्वामी खुद एक राजयोग बना के रखेंगे क्योंकि वो केंद्र के स्वामी हैं, लग्न के स्वामी हैं और त्रिकोण भाव में बैठेंगे, तो ये भी एक राजयोग रहेगा। महीने की शुरुआत में अनफा योग रहेगा, ये बहुत अच्छा रहेगा।
बुध आदित्य योग, क्योंकि उसमें आपके लग्न के स्वामी इन्वॉल्व होंगे और पंद्रह तारीख तक रहेगा, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। हर चीज़ में निपुण रहेंगे, अपने हर कार्य को बहुत अच्छी तरह से कर पाएंगे। शनिदेव विपरीत राजयोग बना के बैठेंगे और आपके लिए शनिदेव यूजुअली अच्छे रिजल्ट देते हैं क्योंकि आपके लग्न के स्वामी से संबंध ठीक ठाक हैं, तो ये भी अच्छा रहेगा आपके लिए। तो ये सारे योग आपके लिए साफ बता रहे हैं कि इस महीने जो भी कार्य आपके रुक रहे थे, जहाँ पे भी प्रॉब्लम्स आ रही थी, जहाँ पे भाग्य के साथ नहीं मिल रहा था, उन सब एरियाज़ में आपको कुछ अच्छे रिजल्ट अवश्य मिलने वाले हैं। एक चीज़ कहूँगा कि थोड़ा अपने कार्यों में थोड़ा आपको प्राइड का फैक्टर रखना है। भले ही लोग आपको उतना रिकग्निशन ना दें, आपको अब खुद अपने कामों पर एक प्राउड फीलिंग रखनी है, तभी इस महीने जो इंस्पिरेशन है आपको आपके अंदर वो बनी रहेगी, वरना थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि लोगों की तरफ से जो आप सम्मान चाह रहे थे, लोगों की तरफ से जो रिकग्निशन चाह रहे थे, वो शायद इस महीने बहुत ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा। अगर अपने आप को चेंज करते हैं इस महीने तो आपके लिए काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं। अगर वही रहे जैसे पहले थे, कुछ भी चेंज नहीं किया अपने व्यक्तित्व में, तो शायद इतनी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लाइफ में इस महीने में नहीं आ पाएंगी। कुछ नया यदि स्टार्ट करने चाहते थे अपनी लाइफ में तो पुरानी बातों को भूल पाएंगे तभी कोई नई शुरुआत इस महीने कर पाएंगे, क्योंकि लग रहा है कि बार बार पुराने जो बुरे एक्सपीरियंसेस आपके साथ हुए हैं वो बार बार आपकी लाइफ में आ जाते हैं और आपको थोड़ा सा तंग करते हैं। कुछ अलग सी चीज़ें इस महीने आपकी लाइफ में होने वाली हैं, स्पेशली महीने के अंतिम भाग में, और वो आपको थोड़ा सा आश्चर्यचकित भी कर सकती हैं। पैसों के हिसाब से, मटेरियल वेल्थ के हिसाब से तो महीना काफ़ी अच्छा लग रहा है। दो तीन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। एक, आपको इस महीने कहीं से धोखा मिल सकता है, उसकी बहुत ज़्यादा संभावना है। दूसरा, अगर आपके अंदर जलन की भावना आ गई तो उसके कारण कुछ अपना ही नुकसान करा कर बैठेंगे। और तीसरा ये कि जैसा मैंने कहा कि रिकग्निशन नहीं मिलेगा, हो सकता है उसके कारण या कुछ लोग जानबूझकर आपको बहुत अकेला फील कराएं, और यदि उस भावना में चले गए, एक बार उस मोड में चले गए, तो भी आपके लिए उससे निकलना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। जो महीने का शुरुआती भाग है इसमें थोड़ा अपने मन की बातों को सुनने का ध्यान करेंगे तो आ, सुनने का कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। जो महीने का बीच का भाग है इस पर मैं यही कहूँगा कि जो भी आपके पास है रिसोर्सेज, जो कुछ भी आपके पास अवेलेबल है उसको ढंग से यूटिलाइज़ कीजिए, अपनी थिंकिंग को पॉजिटिव रखिएगा। और जो महीने का अंतिम भाग है उसमें जो 20 से या 21 से 24 तारीख है, यहाँ पर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आएगी, लेकिन उसके बाद जो महीने का टोटल अंतिम भाग है वो आपके लिए कुछ बहुत अच्छा देकर आपको जाएगा, इसकी संभावनाएं बहुत ज़्यादा प्रबल हैं। अब चलते हैं करियर की तरफ। यदि मैं करियर की बात करूं तो पहले दसवें स्थान को देखेंगे तो वहाँ के स्वामी बुध ही बनते हैं जो आपके लग्न के स्वामी हैं। वो भाग्य स्थान में रहेंगे तो इस पूरे महीने कार्य क्षेत्र में भाग्य का साथ तो आपको अवश्य मिलेगा, लेकिन बॉसेस से, सुपीरियर से, सीनियर से, इवन कलीग से बहुत वाद विवाद होंगे। और ये महीने के शुरुआत में तो होगा ही, लेकिन ऑलमोस्ट पूरे महीने ये चीज़ बनी रहेगी। स्पेशली यदि आपकी प्रमोशन हुई है रिसेंटली, आपके साथ कुछ अच्छा हुआ है, आपका थोड़ा नाम बड़ा है, तो तो आपके लिए ये जो पूरा महीना है, आपके जो कलीग्स हैं वो थोड़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट करने वाले हैं। मैनेजमेंट के साथ भी थोड़े इश्यूज़ हो सकते हैं, तो इन सब के लिए तैयार रहिएगा, क्योंकि इनको आपको, इन सब परिस्थितियों को आपको एक एज अ चैलेंज ही लेना पड़ेगा। अगर इन सब चीज़ों से दब गए तो थोड़ा आपके लिए प्रॉब्लमेटिक रहेगा। मंगल की दृष्टि रहेगी ऑलमोस्ट पूरे महीने सातवें स्थान से, तो ये एक अथॉरिटी भी देगा और कोई आपको डोमिनेट करने का यदि प्रयास करेगा भी तो उसको बहुत ज़्यादा सफलता इस चीज़ में नहीं मिल पाएगी। भाग्य स्थान में बैठे हैं आपके दसवें घर के स्वामी, तो जैसा मैंने बताया कि कुछ बहुत अच्छा कार्य क्षेत्र में हो सकता है, क्योंकि भाग्य का साथ अवश्य मिलेगा। आपको डिटर्मिनेशन पूरी रखनी है और अपने ऊपर थोड़ा कंट्रोल रखना है, अपनी वाणी पर, अपने एक्शंस पर थोड़ा प्रोफेशनलिज्म मेंटेन करके रखना है। ऐसा लग रहा है कि महीने के अंतिम भाग में कुछ ना कुछ अच्छा आपके करियर में इस महीने हो सकता है। अपने जो एम्बिशन है उसको बरकरार रखिएगा, उस पर काम करते रहिएगा। कम्युनिकेशन की बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। अब वो जानबूझ के आपके लिए क्रिएट करी जाएगी या नहीं वो देखने की बात है, लेकिन मिसकम्युनिकेशन आपके कई लोगों के साथ इस महीने में होने वाले हैं, उसके लिए तैयार रहिएगा। आपको सेल्फ मोटिवेशन की कई जगह ज़रूरत पड़ेगी। हो सकता है लोग आपके काम को ज़्यादा रिस्पेक्ट ना करें, भले ही आप अच्छा भी करें, तो उसके लिए या उसके कारण अपने आप को डीमोटिवेट मत होने दीजिएगा। आपको अपने आप को अपलिफ्ट करके रखना है, आपको अपने आप को सेल्फ मोटिवेट करके रखना है, तभी बात बनेगी। अगर नई जॉब ढूंढने के बारे में सोच रहे हैं तो किसी से पहले उसके बारे में बातचीत कर लीजिएगा, पहले गाइडेंस ले लीजिएगा, पहले हर चीज़ क्लियर कर लीजिएगा, उसी के बाद उस सब्जेक्ट में यानी कि नई जॉब के लिए आपको आगे कोई कदम रखना है। दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। एक, कभी-कभी पैशन यानी कि करियर के बारे में इंटेंसिटी, अपने जॉब के बारे में जो एक लगाव होता है वो थोड़ा कम हो सकता है। जैसा मैंने कहा कि हो सकता है आपको रिकग्निशन ना मिले, तो वहीं पे थोड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, कहीं कहीं पे बहुत लो फील करेंगे और जो आपके प्रतिद्वंदी हैं वो उस चीज़ का फ़ायदा उठाएंगे। दूसरा, कहीं कहीं पे बहुत इम्पेशेंट हो जाएंगे और कुछ ऐसा काम कर देंगे, ऐसी बात बोल देंगे जो आपको नहीं बोलनी चाहिए। और तीसरा, कहीं कहीं पे रिस्पॉन्सिबिलिटी से हटने की कोशिश करेंगे। हो सकता है आपके सीनियर आपको कुछ बोलें आप, और हो सकता है वो आपका काम ना भी हो, लेकिन ऐसी चीज़ें कभी-कभी नेगेटिव भी हो जाती हैं। यदि आपके सीनियर्स आपको कोई काम बोलते हैं, भले आपके प्रोफाइल के आ, हिसाब से नहीं है वो, तो कोशिश कीजिएगा कि उसको एक्सेप्ट कर लें।
महीने का जो शुरुआती भाग है इसमें आपको अपने करियर के बारे में और जानने की कोशिश करनी है, स्पेशली जो लोग अभी-अभी अपनी, अपना करियर स्टार्ट कर रहे हैं या रिसेंटली जिन्होंने अपनी जॉब स्टार्ट करी है। जो महीने का बीच का भाग है इसमें अचानक से ग्रोथ के चांसेस आ सकते हैं। प्रैक्टिकल अप्रोच रखिएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और जो महीने का अंतिम भाग है इसमें अचानक से आपके करियर में कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आ सकती है। यदि आप अपने सेंसेस में रहे, यदि आपने अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाया तो वो आपके लिए आपके करियर में एक डिफाइनिंग मोमेंट भी हो सकता है। यदि आप हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री से जुड़ा, होटल इंडस्ट्री से जुड़ा, या फिर ट्रांसपोर्ट से जुड़ा, ट्रैवल इंडस्ट्री से जुड़ा, या फिर आप मेडिकल फील्ड से जुड़ा कुछ भी जॉब करते हैं तो ये पूरा महीना आपके लिए अच्छा है। चलते हैं बिजनेस की तरफ। जो लोग बिजनेस करते हैं ये महीना ओवरऑल तो अच्छा है क्योंकि सातवें स्थान को भी देखा जाता है और लग्न के स्वामी भी अच्छे पोजीशन में हैं और सातवें भाव में बृहस्पति हैं जो कि अपनी राशि में है, मंगल भी हैं और गुरु मंगल योग बन रहा है, तो ये आपके लिए अच्छा ही रहेगा। बिजनेस में नई अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं और कुछ काम जो आपके अटक रहे थे वो आपकी मैनेजमेंट से, आपके काम करने के तरीके से, आपके चीज़ों को सुलझाने के तरीके से, वो जो काम आपके अटक रहे थे वो भी इस महीने में पूरे हो सकते हैं। तो बिज़नेस के लिए ओवरऑल तो ये महीना अच्छा ही लग रहा है। बस एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि ज़्यादा काम नहीं पकड़ने जो आप नहीं कर सकते, मतलब ये ओवरवर्क नहीं करना। कभी-कभी क्या होता है, जब समय अच्छा होता है, बिज़नेस में ऑर्डर्स आने लगते हैं तो व्यक्ति बहुत सारा काम पकड़ लेता है और फिर वो चीज़ बाद में हैंडल नहीं कर पाता और फिर प्रॉब्लम फेस करता है। पैसों के खर्चे को लेकर, मतलब कि अपने बिज़नेस में जो खर्चे हैं उनको लेकर थोड़ा कंट्रोल करना पड़ेगा। और यदि ये जो फाइनेंसेस है ये आपके हाथ में नहीं है, किसी और के हाथ में है, तो एक बार उसको चेक कर लीजिएगा। हो सकता है व्यर्थ के खर्चे काफ़ी हो रहे हों। कभी-कभी होता है कि बिज़नेस थोड़ा बड़ा हो जाता है तो फाइनेंसेस किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को दे दिए जाते हैं, तो उस पर रेगुलरली चेक रखना चाहिए और यही आपको इस महीने करना है। आ, कुछ बहुत अच्छे ऑर्डर्स आपको, कुछ बहुत अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ आपको अपने बिज़नेस में इस महीने अवश्य मिलेंगे, तो उनको हैंडल करने के लिए तैयार रहिएगा। अपनी जो भी तैयारी है, जिस भी फील्ड में आपका बिज़नेस है, उस तैयारी को पूरा रखिएगा, क्योंकि पैसे के हिसाब से, काम के हिसाब से ये पूरा महीना काफ़ी अच्छा दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि जैसा बिज़नेस आप चाहते थे, जिस वे में, जिस तरीके में आप चाहते थे कि आपका बिज़नेस आगे बढ़े, ये महीना आपके लिए वो चीज़ आपको अवश्य देके जाएगा। एक दो चीज़ों को बहुत आपको ध्यान में रखना है। एक, गुस्सा नहीं दिखाना, भले ही कैसी सिचुएशन हो जाए, भले ही आपके एम्प्लॉय भी आपको तंग करें, इस महीने गुस्सा मत दिखाइएगा, वरना वो आपके विपरीत ही जाएगा, आपके लिए विपरीत ही कोई रिजल्ट देके जाएगा। <clears throat> दूसरा, अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी कि एकदम पैसा आ रहा है तो अचानक से आपको ये लगने लगा कि हाँ अपना काम एकदम बढ़ जाएगा, तो उसके हिसाब से आपने इन्वेस्टमेंट बहुत सारी कर दिया, बहुत सारी बहुत सारा सामान खरीद लिया। थोड़ा धैर्य रखिएगा, धीरे धीरे बिजनेस को बढ़ने दीजिए, पैसा आएगा उसके हिसाब से आगे के आपको स्टेप्स लेने हैं। और साथ ही में कहीं कहीं पे आपको थोड़ी अथॉरिटी दिखानी पड़ेगी। मैं ये नहीं कह रहा अथॉरिटी का मतलब कि लड़ जाइए या डांटना शुरू कर दीजिए। आपको इस महीने क्या करना है कि आपको अपने बिजनेस के हर एस्पेक्ट पर नज़र रखनी है और एज अ बॉस, ऐसा नहीं कि किसी एम्प्लॉय को बोल दिया अच्छा भैया वो देख लिया तुमने क्या, ऐसा नहीं। खुद जाइए, हर डॉक्यूमेंट पढ़िए, हर डिटेल्स पढ़िए। ये उनके लिए है जिनका बिजनेस थोड़ा बड़ा है। हर चीज़ पे, अपने बिजनेस के हर एस्पेक्ट पे आपको इस महीने अच्छी नज़र, अच्छी पकड़ बना के रखनी है। महीने के शुरुआती भाग में तो अचानक से कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। जो महीने का बीच का भाग है इसमें थोड़ी कन्फ्यूजन आपके अंदर हो सकती है किसी चीज़ को लेकर, और वो कन्फ्यूजन रहेगी एटलीस्ट पंद्रह से लेकर तेईस तारीख तक। उसके बाद आपके बिजनेस में अचानक से फिर से कोई आ, अच्छी न्यूज़, एक अचानक से प्रॉफिट या अचानक से फाइनेंस का इनफ्लो हो सकता है। यदि आप रियल एस्टेट से जुड़ा या फिर केमिकल से जुड़ा या फिर दवाइयों से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं तो आपके लिए ये पूरा महीना काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आप चलते हैं लव लाइफ की तरफ। पांचवें स्थान को बहुत महत्व दिया जाता है लव लाइफ के लिए, सातवें स्थान को भी देखा जाता है, काम त्रिकोण को भी देखा जाता है। सबसे पहले बात करेंगे कि जिनका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन था उनके लिए कुछ चीज़ बेटर होगी कि नहीं। चांसेस थोड़े से कम है कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन से निकल पाएंगे, क्योंकि थोड़े इलॉजिकल से आप हो गए हैं, शायद वो सिचुएशन ठीक नहीं हो और उसके बारे में आपको पता भी है, लेकिन आप उस चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं हैं। थोड़ी प्रैक्टिकल अप्रोच लानी पड़ेगी। यदि इसी एक चीज़ में खोए रहे तो आपके लाइफ के जो बाकी सारे इम्पोर्टेंट काम हैं, आपका ध्यान उन सब पर से हट जाएगा। तो मैं यही कहूँगा कि यदि बातचीत नहीं हो पा रही तो कोई बात नहीं, लाइफ में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, और भी और अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। इस महीने थोड़ा चांस कम है। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए महीना ठीक ठाक सा है। महीने की शुरुआत में एक क्लैरिटी आ जाएगी आपके माइंड में कि आपको किस तरह के पार्टनर चाहिए, क्या क्या आपका एक्सपेक्टेशंस हैं। हो सकता है किसी से बातचीत शुरू हो और ऐसा लग रहा है कि महीने के अंत तक आते आते आपका नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है, तो उस हिसाब से ये महीना अच्छा ही दिख रहा है। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, देखिए पांचवें स्थान के स्वामी शनिदेव हैं, वो रहेंगे आपके छठे स्थान में और वक्री हो जाएंगे महीने की शुरुआत में। तो ये महीना थोड़ा मिला जुला रहने वाला है, थोड़ी प्रॉब्लम्स तो होंगी। शुक्र भी आठवें स्थान में है, तो इस महीने में रिलेशनशिप में थोड़ी ऊंच नीच, थोड़ी अप्स एंड डाउन्स, थोड़े मिसकम्युनिकेशंस तो रहने वाले हैं। चीज़ों को जितना धैर्यपूर्ण तरीके से आप हैंडल कर पाएंगे उतना आपके रिलेशनशिप के लिए अच्छा रहेगा। जहाँ थोड़ा गुस्सा, जहाँ थोड़ा इम्पेशंस दिखाया, वहीं आपके लिए थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। ज़्यादा अपने पार्टनर की लाइफ में घुसने की कोशिश मत कीजिएगा, वो आपके लिए थोड़ा नकारात्मक हो सकता है। ऐसा नहीं कि उनको भूल ही जाइए, अटेंशन दीजिए उनको, लेकिन ज़्यादा इंडल्ज मत होइएगा, वो आपके रिलेशनशिप के लिए थोड़ा बहुत हानिकारक हो सकता है। हो सकता है कि आपके रिलेशनशिप में बहुत ही ज़्यादा यदि प्रॉब्लम आ जाए तो आपको किसी कंसल्टेंट या फिर क्या काउंसलर जो बोलते हैं आजकल, हाँ काउंसलर की भी ज़रूरत आपको पड़े। अगर आप चाहते हैं कि रिलेशनशिप सुचारू रूप से चले और ज़्यादा ही प्रॉब्लम्स आ जाए तो हो सकता है किसी प्रोफेशनल काउंसलर की आपको ज़रूरत पड़े उन चीज़ों को ठीक करने के लिए। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये महीना है पूरा धैर्य दिखाने का। शनिदेव वक्री हो जाएंगे और आपके धैर्य का आपके रिलेशनशिप में टेस्ट लेने वाले हैं। अगर आपने ये महीना ढंग से काट लिया अपने रिलेशनशिप में तो एक बात तो पक्की है, फिर आपके रिलेशनशिप में बहुत स्टेबिलिटी आ जाएगी और आने वाले बहुत समय तक आपका रिलेशनशिप स्टेबल चलेगा। दो तीन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। एक, इंटेंसिटी यदि आपकी अपने पार्टनर से मैच नहीं करती तो आपको धैर्य दिखाना है। दूसरा, कोई भी ऐसे शब्द नहीं बोलने जो उनको चुभेंगे। अगर ऐसा आपने कुछ बोला तो बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। आप भले ही मजाक में कुछ बोल दें, उसका भी जिसको कहते हैं बात का बतंगड़ बनना, वो बन सकता है। तो अपने शब्दों पर कंट्रोल कीजिएगा। और इसके साथ ही आपको एक बात और ध्यान रखनी है कि आपको दूसरे लोगों को अपने रिलेशनशिप में ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होने देना। वो आपके दोस्त हों, आपके रिश्तेदार हों, जो भी हों, उनका ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। जो महीने का शुरुआती भाग है, आप और आपके पार्टनर दोनों ही बहुत सेंसिटिव रहेंगे, तो थोड़ा संभल के रहिएगा। जो महीने का बीच का भाग है, इसमें ट्रस्ट इश्यूज होंगे। अपने विश्वास पर, अपने रिलेशन के प्रति, अपने पार्टनर के प्रति थोड़ा काम करना है। यदि महीने के 20 तारीख 21 तारीख तक सब कुछ ठीक रहा, आपने सब सब कुछ हैंडल कर लिया, तो हो सकता है जो महीने का अंतिम भाग है वो आपके लिए काफ़ी स्टेबल जाए आपके रिलेशनशिप में। चलते हैं मैरिड लाइफ की तरफ। सातवें स्थान को देखा जाता है, वहाँ पे बृहस्पति हैं मंगल के साथ। देखिए, बृहस्पति बहुत अच्छे ग्रह हैं वैसे, लेकिन कभी-कभी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम दे जाते हैं और जब सातवें घर में होते हैं। एक अच्छी चीज़ है कि अपनी ही राशि में है, लेकिन मंगल के साथ है। अब मंगल आ गए सातवें स्थान में, तो थोड़ा सा ऊपर नीचे जाएगा मैरिड लाइफ इस महीने। गुस्सा थोड़ा ज़्यादा रहेगा, मैनेज नहीं कर पाएंगे और थोड़ा क्या होगा कि जो आपके लाइफ पार्टनर है उनके व्यक्तित्व में चेंज आएगा और ये चीज़ भी शायद आप थोड़ा सा हैंडल ढंग से नहीं कर पाएंगे। तो थोड़े अप्स एंड डाउन्स तो मैरिड लाइफ में दिख ही रहे हैं।
पाप कर्तरी योग में भी रहेगा पूरे सात महीने, पूरे एक महीने आपका सातवां भाव, क्योंकि एक साइड राहु होंगे, एक साइड शनि होंगे, तो प्रॉब्लम्स तो इस महीने मैरिज में आएंगी, मैरिड लाइफ में आएंगी। बृहस्पति हैं तो प्रॉब्लम भी दे रहे हैं, लेकिन वो चीज़ों को मैनेज करने की शक्ति भी आपको देंगे। तो जितना आप धैर्यपूर्ण तरीके से जितना चीज़ों को हैंडल करते हुए आ, सिंपल रखेंगे चीज़ों को, उतना आपके लिए मैरिड लाइफ ठीक रहेगी। यदि धैर्य खोया तो फिर मैरिड लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स होंगी, ट्रस्ट इश्यूज होंगे इस महीने काफ़ी। लेकिन यदि आपने ट्रस्ट पर काम किया, थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन यदि आपका ट्रस्ट बिल्डअप हो गया इस महीने अपने शादी में, अपने लाइफ पार्टनर के प्रति और उनका आपके प्रति, तो ये जो ट्रस्ट है ये काफ़ी लंबे समय तक आपके मैरिड लाइफ को सुचारू रूप से चलाता रहेगा। कम्युनिकेशन प्रॉब्लम होगी, कोशिश कीजिएगा कम्युनिकेशन थोड़ा सही रखने का। झूठ मत बोलिएगा, सच मत छुपाइएगा, वो सामने आ जाएगा और बहुत प्रॉब्लम होगी। ज़रूरत पड़े तो किसी की मदद भी ले सकते हैं, प्रोफेशनल काउंसलर्स की हो गई, दोस्तों की हो गई, रिश्तेदारों की हो गई, उनकी मदद ले सकते हैं, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि शायद आपको उनकी मदद की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत काम करने की ज़रूरत है आपको इस पूरे महीने अपने वैवाहिक जीवन पर। बोरियत भी होगी, ईगो क्लैशेस भी होंगे, और कभी-कभी शादी को या शादी के इस बंधन को तोड़कर कहीं दूर भाग जाने का मन भी करेगा, तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। जो महीने का शुरुआती भाग है इसमें प्रॉब्लम्स शुरू हो जाएंगी। जैसा मैंने कहा, भाग के कहीं दूर भाग जाने का दिल करेगा, वैसा बहुत आपको मन करेगा महीने के शुरुआती भाग में। महीने के बीच में थोड़ी बहुत चीज़ें ठीक हो सकती हैं, वो भी तभी होंगी यदि आपने थोड़ा एक अच्छी तरह से बात करी, आपने चीज़ों को हैंडल करने का कोशिश किया। महीने के अंत में जल्दबाजी के कारण आपके मैरिड लाइफ में फिर से बहुत सारी प्रॉब्लम्स दोबारा आ सकती हैं। तो तभी मैंने शुरू में ही कहा था, थोड़ा सा मिला जुला, थोड़ा सा अप्स एंड डाउन्स भरा ये महीना रहेगा मैरिड लाइफ के लिए। धैर्य दिखाने की बहुत ज़रूरत है। अब चलते हैं स्टूडेंट्स की तरफ। स्टूडेंट्स के लिए महीना ओवरऑल अच्छा दिख रहा है, क्योंकि पांचवें भाव के स्वामी शनि हैं और वो छठे स्थान में रहेंगे, तो अच्छा रहेगा ये महीना, क्योंकि एक तो वक्री हो जाएंगे तो मेहनत तो करवाएंगे, लेकिन आपको बहुत अच्छे रिजल्ट आपके स्टडीज़ में देने वाले हैं। बात करते हैं पहले जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स या कोई भी एग्ज़ाम जिनके हैं, महीने के शुरुआती भाग में रहेगा आपको कोई एग्ज़ाम एक से दस में बहुत अच्छा समय रहेगा। महीने के बीच के समय में कोई एग्ज़ाम रहेगा, उसमें भी आपका रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा, आपके प्रयत्न बहुत अच्छा काम करेंगे। महीने के अंतिम भाग में भी समय तो सही रहेगा, लेकिन धैर्यहीन हो सकते हैं, कहीं पे पेशेंस लूज़ कर सकते हैं, वहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। ओवरऑल ये महीना बहुत अच्छा है स्टूडेंट्स के लिए, आपके सपने पूरे होंगे, लाइफ आगे बढ़ेगी, आपके अपने प्लान्स जो हैं वो काम करना शुरू हो जाएंगे। बहुत सारे ऐसे मौके आएंगे जो आपको अच्छा महसूस कराएंगे, आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए अच्छी न्यूज़ आएगी, सेलिब्रेशन का माहौल रहेगा आपके कारण, कुछ ना कुछ यानी कि अच्छा अपने स्टडी लाइफ में करेंगे। आ, हायर स्टडीज़ करना चाहते थे उसके लिए भी चीज़ें आगे बढ़ेंगी। ओवरऑल बहुत ही ज़्यादा अच्छा महीना है स्टूडेंट्स के लिए। डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज़ भी बहुत अच्छी रहेंगी। बस थोड़ी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। एक, कहीं कहीं पे कॉन्फिडेंस कम हो जाएगा। दूसरा, अपने लाइफ को स्टेबल नहीं रख पाएंगे, स्टूडेंट लाइफ को, यानी कि टाइम टेबल नहीं रहेगा, उसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। और इसके साथ ही कई चीज़ों को डिले करेंगे, वहाँ पे भी थोड़ी आपके लिए कुछ नकारात्मक चीज़ें हो सकती हैं। महीने का शुरुआती भाग तो आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी। महीने के बीच में आपके कई ड्रीम्स पूरे हो सकते हैं। कुछ बहुत ही अच्छा मुझे लग रहा है स्टूडेंट्स के लिए महीने के बीच के भाग में होता हुआ, जिसकी उनको बहुत समय से वेट थी। और जो महीने का अंतिम अंतिम समय है ये भी अच्छा ही है। बस यहाँ पे कभी-कभी थोड़े नेगेटिव थॉट्स आ सकते हैं और कभी-कभी कोई इम्पल्सिव निर्णय ले सकते हैं, वो आपके लिए थोड़ा नकारात्मक हो सकता है। अब चलते हैं सेहत की तरफ। लग्न पर बृहस्पति की दृष्टि रहेगी, ये थोड़ा बहुत अच्छा है। मंगल की दृष्टि थोड़ा बहुत नकारात्मक प्रभाव देगी क्योंकि आठवें भाव के स्वामी हैं और आपके लग्न के स्वामी सूर्य के साथ हैं जो बारहवें भाव के स्वामी हैं, ये भी थोड़ा नकारात्मक है। पंद्रह तारीख तक वहीं पे रहेंगे और महीने के शुरुआत में आपके लग्न के स्वामी वक्री भी रहेंगे। तो सेहत थोड़ी बहुत तो डामाडोल रहेगी, थोड़ी बहुत अप एंड डाउन्स आएंगे आपके सेहत में, स्पेशली महीने के शुरुआती भाग में। क्या क्या प्रॉब्लम तंग कर सकती है महीने के शुरुआत में? देखिए, आपको डायबिटीज़ यदि है तो प्रॉब्लम होगी और कुछ ऐसा भी हो सकता है कि जिसके कारण खर्चा भी ज़्यादा हो, लेकिन डायबिटीज़ को छोड़ के भी कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है जिस पे खर्चा ज़्यादा हो। कोई तंत्र क्रिया आप पर हुई है तो उसके कारण भी अचानक से तबीयत बिगड़ेगी। यदि आपकी अचानक से तबीयत बिगड़ती है महीने के शुरुआती भाग में एक से दस के बीच में, तो मान लीजिएगा कि आपके ऊपर कोई तंत्र क्रिया हुई हुई है। जो महीने का बीच का भाग है उसमें वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम और एंग्जाइटी की प्रॉब्लम और स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। और जो महीने का अंतिम भाग है इसमें फिर से स्लीप डिसऑर्डर्स और इसमें भी कुछ ना कुछ मानसिक वेदनाएं आपको काफ़ी तंग करेंगी और ब्लड डिसऑर्डर्स भी तंग कर सकते हैं और इस महीने आपको लिवर संबंधित कोई प्रॉब्लम भी तंग कर सकती है। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि किसी भी लक्ष्मी नारायण मंदिर में जाकर घी और चीनी का दान करके आना है। कितना यह आपकी क्षमता पर और आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है। इसके साथ ही आपको वहाँ बैठकर गणेश विष्णु जी के कोई भी एक सौ आठ नाम सुनने हैं और उन पर मेडिटेट करना है। यही आपके लिए इस महीने का उपाय रहेगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।